श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए बांके बिहारी चमत्कार की एक और कथा लेके आया हूँ। जब भी आप श्री बांके बिहारी जी की कथा सुने, आंखों को बंद कर लें। आपको ऐसा लगना चाहिए कि ये कथा आपको दिखाई दे रही है। जो मैं कह रहा हूँ उन सब का आपको दृश्य दिख रहा है, सब सामने हो रहा है। तब कथा सुनने का मजा और आएगा। आपका आनंद बिहारी जी के प्रति आपका लगाव, आपका प्रेम और बढ़ेगा। तो आइए कथा शुरू करते हैं। ये 18वीं कथा है, 17 कथा मैंने पहले कही है। तो बांके बिहारी के मंदिर में आप कभी भी जाना, वैसे तो आज के समय बहुत भीड़ रहती है। आप वीकेंड पे जाइए, शनिवार रविवार, एकादशी पे जाइए, किसी उत्सव पे जाइए, जन्माष्टमी पे जाइए, शरद पूर्णिमा पे जाइए, चरण दर्शन पे जाइए, आपको बहुत भीड़ मिलेगी। लेकिन जो ये त्यौहार हैं जिसके बारे में मैंने आपको बताया, इन पे तो भीड़ की संख्या बहुत बढ़ जाती है। तो उसी से संबंधित एक कथा आपको सुनाता हूँ। एक बार बसंत पंचमी का त्यौहार था, पावन पर्व, मंदिर में भारी भीड़, लोग बाग बिहारी जी के दर्शनों के लिए उत्साहित थे। अब जहाँ भीड़ होती है वहाँ धक्का मुक्की तो होगी, स्वाभाविक है। लेकिन आनंद के क्षणों में किसी को इस बात की परवाह नहीं होती कि धक्का लग रहा है, मुक्का लग रहा है, बस दर्शन के लिए आगे बढ़ते जाते हैं। कोलाहल के इस सारे माहौल के मध्य एक नौजवान साधु बिल्कुल पीछे खड़ा था। साधु ने साधारण वस्त्र धारण किए थे, लेकिन उन साधु की आंखें बड़ी विलक्षण थीं, बड़ा तेज था उनमें। इखरा शरीर, लंबे रूखे बाल, चेहरे पे दाढ़ी, भगवे वस्त्रों को देखकर लगता था कि ये साधु है, वरना उसकी ओर ध्यान जाता ही नहीं। लेकिन जिसका ध्यान चला गया वो उनकी आंखों की गहराई को देख के बड़ा हैरान होता। बड़ी बड़ी चमकीली और पनीली आंखें, लगता जैसे पता नहीं कितना पानी भरा उनमें। बस चुपचाप या तो ठाकुर जी को निहारता रहता या कई बार आंखें बंद कर होठों में कुछ न कुछ बड़बड़ाता रहता। एक दिन ऐसे ही आंखें बंद किए पीछे से खंबे की टेक लेके वो साधु खड़ा था। पास से निकलते गोस्वामी ने कहा, अरे यह बंद आंखों का क्या काम? ठाकुर के दर्शन करने आए हो तो आंखें खुली रखो भैया।
सुनकर साधु मुस्कुरा दिया। आंखें खुली और फिर बंद हो गई। कुछ देर बाद वही गोस्वामी फिर से वहां से निकले। उन्होंने फिर से कहा, भाई खड़े खड़े सो रहे हो क्या? आंखें खोलकर जरा ठाकुर जी को निहार तो लो, कितने सुंदर हैं, कितनी सुंदर छवि है। साधु बोला, सुंदर तो हैं, लेकिन अगर पोशाक दूसरी पहनाते तो और भी ज्यादा सुंदर लगते। अब गोस्वामी जी चौंक उठे। उन्होंने पूछा, दूसरी पोशाक कौन सी? साधु बोला, वही जो सितारों से जड़ी थी, जिसका रंग गहरा केसरिया था। अब गोस्वामी जी चकरा गए। साधु की बात ठीक थी। हुआ यूं कि बसंत पंचमी पर ठाकुर जी को यही पोशाक धारण करनी थी, लेकिन जब पहनाने का अवसर आया तो किसी कारणवश दूसरी पोशाक धारण करा दी गई। दोनों ही सुंदर थी, पर पहली वाली पर सितारों का काम बड़ा सुंदर था और रंग भी केसरिया था, जबकि बिहारी जी ने उस समय पीले रंग की पोशाक पहनी थी। गोस्वामी जी की समझ में नहीं आया कि साधु को कैसे पता चला पोशाक के रंग और उस पे जड़े सितारों के काम के बारे में, और दूसरी बात ठाकुर जी के श्रृंगार के बारे में इस तरह खुलेआम न तो चर्चा होती है, न ही इन बातों को सार्वजनिक किया जाता है। लेकिन ये सब जानता कैसे है? खैर, उस समय कार्य की व्यवस्था के कारण उन्होंने साधु की बातों पे ध्यान नहीं दिया। दो दिन बाद वही साधु दिखा, वही उसी जगह चुपचाप खड़ा था, आंखें बंद, होठों पे मुस्कुराहट। गोस्वामी जी समझ गए, हो न हो ये कोई साधारण व्यक्ति नहीं है भैया। उन्होंने पास जाकर कहा, महाराज, बंद आंखों से भी क्या ठाकुर जी निहारे जाते हैं? उन्होंने कहा, बिल्कुल निहारे जाते हैं। तन की नहीं मन की आंखें खोल कर देखो, वो बिल्कुल सामने खड़ा दिखाई देगा। लेकिन कैसे? आंखें बंद करके तो सिर्फ गहरा अंधकार दिखाई देता है। साधु ने आंखें खोली। आंखों की चमक में पता नहीं कितने हीरो का तेज समाया था। गंभीर वाणी से बोले हैं, तुम्हारे लिए खुली या बंद आंखें कोई मायने नहीं रखती। सुबह जब मंदिर में दर्शन करने आए तब भी खुली आंखों के साथ बोझिल और दुखी मन से दर्शन क्यों किए? अब गोस्वामी जी चुप रहे। बात सही थी, उनके मन में पुत्री की शादी की चिंता थी। दर्शन के समय भी मन में चिंता के ही भाव थे। पर महाराज, आपको कैसे पता? उस दिन भी पोशाक के विषय में जो बात आपने कही वो सच थी, लेकिन आप कैसे जानते हैं सब? साधु की आंखों में शरारत चमकने लगी। कैसे जानता हूं?
रोज तो मिलते हो, रोज देखते हो, फिर भी संशय है। मन की आंखों से देखना, सब समझ आ जाएगा। अपनी इत्र की सेवा याद रखना। अब तो गोस्वामी हड़बड़ा गए। उनके मन में बिहारी जी की इत्र सेवा की बात कई दिन से घूम रही थी। उन्होंने मन ही मन इसका निश्चय कर रखा था, लेकिन यह सब साधु जानता कैसे है। अभी सोच ही रहे थे कि किसी ने उनका नाम लेके पुकारा। आवाज की दिशा में देखा तो कोई दूसरे गोस्वामी पुकार रहे थे। वापस मुड़े साधु की ओर तो देखा साधु नहीं है। बुद्धि चकरा गई, कहाँ गए, कौन थे ये, मन की बातें कैसे जान लें। प्रश्न तो कई थे मगर उत्तर किससे मिले। रोज मंदिर आते, आंखें उस साधु को तलाश करती, लेकिन फिर कभी दिखलाई नहीं दिए। इस घटना के करीब करीब पंद्रह दिन बाद एक दिन बिहारी जी मंदिर में वो साधु का इंतजार कर रहे थे कि अचानक किसी ने उनके कंधे पे हाथ रखा। देखा तो विश्वास नहीं हुआ। अरे आप, कब से ढूंढ रहा हूं आपको, अब जाने नहीं दूंगा। मैं कहाँ जाऊंगा, मैं तो हमेशा तुम्हारे साथ हूं, तुम्हारे मन में हूं। आंखें बंद करके देखो तो जरा। गोस्वामी जी ने आंखें बंद की तो ठाकुर जी का मुस्कुराता हुआ विग्रह उभरा और वही उस साधु में परिवर्तित हो गया। आंखें खोली तो साधु सामने थे, बंद की तो वही नजारा, मगर अब के खोली तो साधु नहीं थे। उनके हाथ की तुलसी की माला ले गए थे। गोस्वामी जी आश्चर्यचकित, क्या माया है, कौन सा खेल बिहारी जी के मंदिर में चल रहा है। वह विधाता, तू क्या कर रहा है, मेरी समझ से तो परे है। मंदिर में आकर श्री बिहारी जी को प्रणाम किया और उन्हीं से प्रार्थना की, प्रभु सत्य के दर्शन करा दीजिए। अचानक उनकी निगाह बिहारी जी के चरण कमलों की ओर गई। हैरान रह गए। उनकी तुलसी की जपमाला वहीं पड़ी थी चरणों में। आंखें उठा के देखा तो बिहारी जी की आंखों में वही तरलता, वही पनीलापन, वही तेज। मुंह से निकला, कहीं वो तुम तो नहीं थे, कहीं वो तुम तो नहीं थे, कहीं वो तुम तो नहीं थे। तो ये बांके बिहारी के चमत्कार की घटना पढ़ने को मिली, आपके लिए लेके आया। आगे भी कभी समय समय पर आपके लिए ये कथा लाता रहूँगा। आज की कथा को यहीं विराम। आपको मेरा प्रणाम। जय श्री राम, जय जय श्री राधे।